जानते हैं सर, Kashmir File's पर इतना बवाल क्यों मचा है? क्यों जब लोग इस फिल्म को सिनेमा हॉल से देखकर बाहर निकल रहे हैं तो किसी की आंखों में आंसू, किसी की आंखों में गुस्सा, किसी की जुबा खामोश और किसी की जुबा कुछ और ही उगल रही है? क्योंकि इसमें एक डायलॉग है, वो डायलॉग जिसमें एक आदमी फोन पर चिल्ला के डरे सहमे आवाज में कहता है कि कश्मीर जल रहा है, कश्मीर में कश्मीरी हिंदुओं का खुलेआम कत्लेआम हो रहा है। 1990 के दशक की वो कहानी जिसने सिर्फ कश्मीर नहीं पूरे भारत के मुख पर एक ऐसी कालिख पोत दी जिसे आज तक साफ नहीं किया जा सकता। एक और डायलॉग है, Azadi is a song of terrorism. रुकिए, आराम से तफसील से एक एक बात बताते हैं, लेकिन बताने से पहले नए दर्शकों को अपना परिचय। नमस्कार, मेरा नाम Kumar Abhinav है, आप Public Platform देख रहे हैं। 19 जनवरी 1990 सर्द की सुबह, जब कश्मीर के मस्जिदों से सिर्फ अल्लाह की इबादत नहीं की गई बल्कि उसके साथ साथ सर पे टोपी रख घुटने के बल बैठ के अल्लाह के सामने इबादत के अलावा लाउड स्पीकरों से यह भी ऐलान किया गया कि अगर कश्मीर में रहना है तो अल्लाह अकबर कहना है। यहाँ यहाँ क्या चलेगा निजाम मुस्तफ़ा, ये भी कहा गया अस्सी गच्छी पाकिस्तान बटवा रोवस्ता बटने वसन, मतलब कि हमें पाकिस्तान चाहिए, मतलब कि हमें हिंदुओं की पत्नियां चाहिए, वो भी उनके मर्दों के बिना। ये सब नारे गूंज रहे थे। कश्मीर में खुलेआम कत्लेआम हो रहा था, हिंदुओं के घरों को चिन्हित कर करके उनमें आग लगाई जा रही थी, हिंदुओं की पत्नियों के साथ रेप हो रहा था और दूसरी तरफ देश, देश के लोग, देश के नेता, मीडिया, बुद्धिजीवी वर्ग, सदन, संसद सब खामोश थे, जैसे कहीं कुछ हो ही नहीं रहा। वहां के अखबारों में पंडितों कश्मीर छोड़ो की धमकियां खुलेआम छापी जा रही थी। वो आदमी फोन पर सरकारों को जगाने की कोशिश कर रहा था कि कश्मीर को जलाया जा रहा है, यहाँ पे हिंदू परिवारों को चिन्हित कर करके मारा जा रहा है, उनकी बीवियां, उनकी पत्नियां, उनकी बेटियों को उठाया जा रहा है, रेप किया जा रहा है, नारे लगाए जा रहे हैं। लेकिन उसकी बातों को सुनते हुए भी सरकार अनसुनी करती जा रही थी। ये Kashmir File's उन्हीं दर्दनाक कहानियों का एक दस, एक दास्तान है। ये Kashmir File's 1990 के उन 75,434 परिवारों की कहानी है, जिस 75,434 में से 70,000 परिवार मात्र दो साल में कश्मीर छोड़ के पलायन कर गए, या तो मार दिए गए या भगा दिए गए। ये कहानी 1990 से 2011 के बीच 399 कश्मीरी हिंदुओं के नरसंहार की कहानी है। सोचिए कि वो नरसंहार कितना विकराल रहा होगा कि 20वीं सदी में कश्मीर में लगभग 10 लाख हिंदू थे।
आज वो संख्या घट के मात्र 9000 रह गई है। 1941 में हिंदुओं की संख्या कश्मीर में 15 प्रतिशत थी, आज वो संख्या घट के जीरो दशमलव जीरो एक प्रतिशत हो गई है। अब सोचिए कि उस नरसंहार को कौन सा नाम दिया जाए कि जहां पूरे देश में सबकी संख्या बढ़ रही है, जहां पे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबकी संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती ही है, घटती नहीं है, वही कश्मीर में वो संख्या घट के 15 प्रतिशत से एक प्रतिशत हो गई। दस लाख कश्मीरी पंडितों की संख्या घट के दस हजार हो जाना ये कोई अफसोस, शर्मनाक या फिर सॉरी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एक नरसंहार है। और सोचिए कि अभी भी कश्मीर की स्थिति कितनी विभत्स है कि वहां पे जिन परिवारों को वहां से भगा दिया गया, पलायन करने के लिए मजबूर कर दिया गया, मार दिया गया, फिर से वहां उन्हीं कश्मीरी पंडितों को बसाया नहीं जा सका। कोई भी सरकार अभी तक बसाने में पूरी तरह से नाकाम ही रही है। यह स्थिति सरकार की सिर्फ असफलता नहीं दर्शाती, कश्मीर की वो विभत्सता दर्शाती है, वहां बस रहे लोगों की वो कहानियां बताती है जिस पर आज भी बहुत सारे लोगों को कहने में डर लगता है। Vivek Ranjan Agnihotri ने उन्हीं कहानियों को इस फिल्म में दिखाया है। एक और चीज दिखाया है, Azadi is a song of terrorism, यानी कि जेएनयू में कन्हैया कुमार और कन्हैया कुमार की पूरी गैंग जो ढपली बजाते हुए गाना गाते हुए सुनाई पड़ती है, हमें क्या चाहिए आजादी, फलाना से आजादी, ढिमकाना से आजादी, ये आजादी सॉन्ग भी वहीं कश्मीर की आतंकवादियों से पनपा हुआ वो गाना है जिसे कि ये पूरी गैंग गाया करती है। ये मैं नहीं कह रहा, ये इस फिल्म में दिखाया भी गया है और साबित भी किया गया है। Kashmir File's में एक और डायलॉग है जिसमें एक क्रांतिकारी हुआ बहस करते हुए दिख रहा है। वो कह रहा है कि अगर छोटे-छोटे बच्चों को गाड़ियों से बांध-बांध कर घसीटा जाएगा, उन पर झूठे रेप चार्जेस लगाए जाएंगे, तो वो गन नहीं उठाएंगे तो क्या करेंगे? जवाब में वो आदमी कहता है कि कभी कश्मीरी पंडितों ने तो बंदूक नहीं उठाए, क्यों? और ये बात सुनकर सिर्फ वो लड़का स्तब्ध नहीं रह जाता, बल्कि हॉल में बैठे जितने लोग हैं उनकी भी आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि वो क्या दौर रहा होगा जिन्होंने इसे झेला होगा। इस फिल्म में ऐसे ही रोंगटे खड़े कर देने वाले कई दृश्य हैं, चाहे वो दृश्य 25 हिंदुओं को एक लाइन में खड़ा करा के 25 बार गोलियों से भून देने का हो, या फिर आतंकवादियों द्वारा घर में घुसकर उस बूढ़े आदमी को मार देना हो और उसका खून उस चावल में सने हुए सना हुआ दिखाया जाता है। इसके बाद आतंकवादी कहते हैं कि अगर तुम्हें जिंदा रहना है तो खून से सने हुए ये चावल ही खाओ। ऐसे करके कई दृश्य दिखाए गए हैं जिसे देखने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं और फिल्म का बवाल भी यही है। लेकिन अगर मैं असली वाला बात बताऊं तो बवाल की कहानी यहां से शुरू नहीं होती।
क्योंकि कश्मीर पर बहुत सारी फिल्में बनी हैं, साठ का दशक रहा हो, नब्बे का दशक रहा हो या फिर अब का दशक, फिल्में तब भी कश्मीर पर बनती थी, कश्मीर पर फिल्म अब भी बनी है और इधर भी बनी है। बेशक कश्मीर की पृष्ठभूमि पर पहले जो फिल्म बनती थी उसमें रोमांटिक दृश्य दिखाए जाते थे, उसमें हरे भरे पेड़, बहती हुई नदियां, पहाड़ और प्रकृति की खूबसूरती दिखाई जाती थी। कश्मीर की कली, जब जब फूल खिले और नूरी जैसी रोमांटिक फिल्में बनाई गई। नब्बे के दशक में कश्मीर की छवि सिनेमा में बदल गई। रोजा, मिशन कश्मीर, फिजा और फना जैसी कई फिल्में बनी जिसमें आतंकवादियों को पनपते हुए कश्मीर में दिखाया गया। इसके बाद 2020 में विधु विनोद चोपड़ा ने शिकारा फिल्म बनाई थी जिसमें कश्मीरी हिंदू पंडितों के ही दर्द को दिखाया गया था। लेकिन अफसोस कि वो फिल्म कोई खास चली नहीं, चर्चा जरूर बहुत हुई, आईएमडीबी पे उसे बहुत रेटिंग भी नहीं मिली। लेकिन इस बार की जो Vivek Ranjan Agnihotri ने बनाई है उसने अपनी एक अलग पहचान नहीं बनाई है, दर्शकों के सिर चढ़ के उसका जादू भी बोल रहा है। और उसका एक और कारण है, कारण यह है कि इन्होंने पहले ही बता दिया कि कपिल शर्मा ने हमारे फिल्म का प्रमोशन करने से मना कर दिया, और जैसे ही उन्होंने ये बात बोली दर्शकों के सिर पर यह फिल्म सर चढ़ के बोलने लगा। उसका कारण यह है कि कपिल शर्मा ने बाइकॉट कर दिया है, वो भी इसलिए क्योंकि इसमें कोई बड़ा स्टार नहीं है। इसके बाद इसे हिंदू मुसलमान से जोड़ दिया गया। लोगों को लगा कि जिसमें हिंदुओं के पलायन की कहानी दिखाई गई है उसे कपिल शर्मा जी कैसे मना कर सकते हैं प्रमोशन करने से। इसके बाद कपिल शर्मा ने सफाई दी। सफाई में उन्होंने कहा कि एक तरफा कहानी पर विश्वास नहीं करते सोशल मीडिया के जमाने में। अब सच क्या है हमें नहीं पता, लेकिन हमारी तरफ से भी यह अपील होगी कि अगर ऐसी फिल्म बनाई गई है, बनाने की हिम्मत की गई है, तो इसके पीछे की कहानी चाहे जो भी रही हो, चाहे प्रमोशन करने से मना किया गया हो या न किया गया हो, अपने इतिहास को देखना जानना बेहद जरूरी होता है।